Hello friends, welcome back to our channel all in one videos. मैं हूं प्रतीक और आज हम बात करने वाले हैं covid19 में अगर आपको ट्रैवल करना है तो traveling pass कैसे निकाली जाए। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि ऑनलाइन traveling pass कैसे निकालते हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दीजिए।
तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यह है मेरे मोबाइल की स्क्रीन। इसके बाद हम खोलेंगे क्रोम का गूगल ब्राउज़र। ये देखिए, ये ओपन हो गया। मैंने ये साइट खोल के ही रखी है, आप ऊपर देख सकते हैं। आपको गूगल में सिर्फ डालना है इसेंशियल सर्विसेज या फिर covid nineteen W W dot covid nineteen Mahapolice dot com. अगर ये भी आपने डाला तो वो वेबसाइट खुल जाती है। उसके बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा, आपको दिख रहा होगा ऊपर लिखा है apply for travel e pass, नीचे है अप्लाई फॉर पास ईयर और नी-, उसके नीचे है चेक स्टेटस और डाउनलोड पास। तो आपको करना क्या है, अगर आपको पास नहीं निकालनी है तो अप्लाई फॉर पास पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको एक बात याद रखनी है कि क्रोम में आप जितनी भी ब्राउजिंग करेंगे वो डेस्कटॉप मोड में करनी है, इसलिए डेस्कटॉप मोड ऑन कर लीजिए। इसके बाद ये आपको छोटी सी विंडो ओपन होगी, उसमें आपको पूछ रहे हैं कि आपको महाराष्ट्र के बाहर जाना है या नहीं। तो अगर जाना नहीं होगा तो नहीं पे क्लिक कर दीजिए, मुझे नहीं जाना है इसलिए मैं नहीं पे क्लिक कर देता हूँ। तो देखिए ये traveling pass का, आ, इंफॉर्मेशन जो फॉर्म होता है वो आ गया है। आपको इसमें क्या-क्या इन्फॉर्मेशन भरनी है अभी मैं जल्दी से जल्दी बता देता हूँ जूम कर करके। देखिए आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है वो सिलेक्ट करना है, उसके बाद आपका नाम, उसके बाद आपको कौन से डेट से लेके कौन सी डेट तक जाना है, तो ये ऊपर जाने वाली डेट और उसके बाद जब वापस आएंगे वो डेट, उसके बाद मोबाइल नंबर, उसके बाद ट्रैवलिंग का रीज़न, किस कारण जा रहे हैं आप, किस, किसी से मिलने जा रहे हैं, कुछ मेडिकल इमरजेंसी है, कोई गुजर गया है, तो वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ये प्रवासाचे कारण यानी कि वही ट्रैवलिंग रीज़न ब्रीफ में एक्सप्लेनेशन देने अगर आप देना चाहते हो तो दे सकते हो। उसके बाद व्हीकल कैसा है, व्हीकल टाइप, कार है, बस है, जो कुछ है वो। उसके बाद उस व्हीकल का रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। उसके बाद है करंट एड्रेस, तो आपका जो एड्रेस है वो यहाँ पे डालना है। उसके बाद अगर ईमेल आईडी होगा तो डालना है, नहीं भी होगा तो चलेगा, ये मैंडेटरी नहीं है। उसके बाद आप ट्रैवलिंग कहाँ से शुरू करने वाले हो, यानी कि कौन से डिस्ट्रिक्ट से कौन से डिस्ट्रिक्ट में जाने वाले हो, यानी कि शुरुआत वाला डिस्ट्रिक्ट ऊपर और जहाँ पे आप जाने वाले हो वो डिस्ट्रिक्ट नीचे। कितने लोग गाड़ी में जाने वाले हो वो डिजिट यहाँ पे डालना है, पैसेंजर काउंट, और जहाँ जिस जगह पे जाने वाले हो उस जगह का एड्रेस यानी कि डेस्टिनेशन एड्रेस यहाँ पे डालना है। उसके बाद आप, उसके बाद आपको इस रेड कलर में एक नोटिस दिखाई देंगी, यह है आपण कंटेनमेंट झोनमध्ये आहात का। अगर आप कंटेनमेंट जोन में है तो यहाँ पे आप यस कर सकते हैं, अगर नहीं है तो यहाँ पे नो करने का है। उसके बाद आपण परतीचा प्रवास याच मार्गाने करणार आहेत का, जिस रूट से आप जाने वाले हो उसी रूट से आप वापस आने वाले हो या नहीं, ये आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं फोटो व कागदपत्रे जोड़ा, अटैच फोटोज एंड डॉक्यूमेंट्स, यानी कि आपको फोटो और डॉक्यूमेंट्स नीचे जोड़ने हैं। देखिए यहाँ पे देख सकते हैं आप, वेबकैम से भी आप फोटो निकाल सकते हैं, या फिर आपने आपके मोबाइल से या लैपटॉप से अगर फाइल लेनी हो तो यहाँ पे चूज़ फाइल लिखा हुआ है, ये देखिए चूज़ फाइल, तो यहाँ से भी आप कर सकते हो। एक बात ध्यान रखनी है आपको कि फ़ोटो की साइज़ 200 के बी के नीचे चाहिए। उसके बाद नीचे आपको आधार कार्ड का फ़ोटो या फिर सॉफ्ट कॉपी अपलोड करनी है। ये जहाँ पे लिखा है valid organisation document, medical report, company ID, Aadhaar card etcetera यहाँ पे, और उसके नीचे attach doctor certificate, fitness certificate. आपने जो अपने आपके सिविल हॉस्पिटल से यानी कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल से जो मेडिकल सर्टिफिकेट लाया है उसका भी फ़ोटो निकाल के वो यहाँ पे अपलोड करना है। पर एक बात याद रखनी है, यहाँ पे भी हर एक फाइल की साइज़ एक एम बी के ऊपर नहीं होनी चाहिए, एक एम बी मैक्सिमम साइज़ होनी चाहिए। ये सब फिलअप होने के बाद ये नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, आपको सबमिट कर देना है, ठीक है। इसके बाद क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। आप सबमिट करने के बाद ये ऐसा टोकन जनरेट होगा, ये देखिए, ये दिख रहा है आपको, देखो, we have received your application and is being verified, please save this token number to check your application status. ये टोकन आईडी है, ये आपको सेव करके रखना है। ये टोकन आईडी आपको बाद में लगने वाला है, कहाँ पे लगने वाला है मैं आपको बताऊंगा। आपने ये देख लिया ये टोकन आईडी, ठीक है। अभी चलते हैं वापस वेबसाइट पे। तो ये उस वेबसाइट का मेन पेज है। पहले हमने अप्लाई फॉर पास के ऊपर क्लिक किया था और उसके नीचे देख सकते हैं आप चेक स्टेटस या फिर डाउनलोड पास। उसके बाद हम चेक स्टेटस पे क्लिक करेंगे, फिर से डेस्कटॉप मोड ऑन कर लेना पड़ेगा। और देखिए यहाँ पे दिख रहा है एंटर टोकन आईडी। जो टोकन आईडी पूरी इन्फॉर्मेशन और डिटेल भरने के बाद जो जनरेट हुआ था वो टोकन आईडी यहाँ पे डालना है और सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद जब आपका पास रेडी हो जाएगा तो आपका पास कुछ इस तरह से जनरेट होगा, ये देख सकते हैं आप।
टोकन आईडी जनरेट होने के बाद थोड़ा टाइम लगता है पास जनरेट होने को। जब आप नया नया टोकन आईडी एंटर करते हैं तो वहाँ पे वो बताता है कि आपका पास प्रोसेसिंग में है। जब पास कंप्लीट हो जाएगा तो ये पीडीएफ की फ़ाइल अपने आप वहाँ से डाउनलोड हो जाती है। टोकन आईडी सबमिट करने के बाद आप देख सकते हैं इस पर क्यूआर कोड भी है और नीचे इन्फो रूल्स दिए हुए हैं ट्रैवलिंग के वक्त और travel e pass Maharashtra only. और ये जो बॉक्स है येलो कलर का, उसमें गाड़ी की डिटेल्स, पैसेंजर की डिटेल्स, ट्रैवलिंग डेट्स, ये सब दिया हुआ है। तो बस चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आपको पता ही चल गया होगा कि ट्रैवलिंग e pass निकालना कितना आसान है। तो चलिए मिलते हैं अगले video में।